जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? बहुत खूबसूरत और बहुत ही सुंदर सा क्लास आप सभी के समक्ष चल रहा है, तो प्लीज आप सभी लोग फटाफट आज की क्लास में आ जाइए और फटाफट सेशन को शेयर भी कर दीजिएगा। हाँ देखिए, सबसे पहले दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ऑडियो वीडियो क्वालिटी आपकी बहुत अच्छी जा रही होगी, ऐसा मैं मानता हूँ, और आपका साथ और विश्वास बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो प्लीज़ सभी लोग जल्दी जल्दी आ जाइए। बहुत बढ़िया। हाँ जी, तो आज की क्लास को बिल्कुल बिना किसी भी देरी के शुरू करते हैं और ढेर सारा प्यार, ढेर सारा आशीर्वाद और ढेर सारा आप क्या कह सकते हो उसको यार, अम, मतलब ढेर सारा अपना विश्वास के साथ आज की क्लास शुरू कर रहा हूं मैं। प्लीज आप सभी लोग सेशन को थोड़ा सा शेयर कर देना, जितना हो सके उतना, मतलब आपके लिए, मेरे लिए और सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले तो मैं आपको दो बातें बता दूं कि जैसा कि आपको पता होना चाहिए, आपकी जो दो क्लासेस चल रही हैं, पहली क्लास जो है वो ऑब्वियस ही बात है आपकी बहुत ही खूबसूरत तरीके से रन कर रही है, ये ग्यारह बजे, और दूसरी मेरी एक और क्लास है जो कि अपनी अपनी समय से चलनी शुरू हो चुकी है। जो दूसरी मेरी क्लास है वो ऑब्वियस ही बात है दोपहर तीन बजे से चल रही है, S S C coaching by Oliveboard पे। तो आप लोग प्लीज़ इस चीज़ को थोड़ा सा वो करें, मतलब थोड़ा सा अपना वो प्यार और विश्वास अवश्य दिखाएं। तो चलिए क्लासेस को शुरू करते हैं बिना किसी भी देरी के। पहले मैं आप सभी से ये पूछना चाहूंगा कि प्लीज़ आप लोग, आप लोगों को ऑडियो वीडियो क्वालिटी कैसी जा रही है? हाँ जी, बस सेकंड भर का मौका, पल भर की खामोशी है, फिर एक शोर आएगा, तुम्हारा तो वक्त आया था, हमारा दौर आएगा। हाँ जी, तो ऑडियो वीडियो क्वालिटी कैसी जा रही है मालिक बताइए। अरे कभी कभी कमेंट भी कर देना चाहिए मालिक। अरे हाँ, बहुत बढ़िया। तो क्लासेस को अच्छे और खूबसूरत तरीके से शुरू करने के लिए आप लोगों का साथ मेरे को बहुत चाहिए। देखो है क्या कि एक्चुअली ये पीडीएफ ना जो है वो मेरे पास, पीपीटी जो है ना अभी मेरे पास जस्ट आई है, ये मतलब कह सकते हो कि मिनट भर पहले, तो मिनट भर पहले पीपीटी आई तो उसको ऑब्वियस सी बात है, इसको प्रोसेस में पीडीएफ मेरे को बनाना पड़ता है, उसके बाद ही मैं कुछ कर पाता हूँ, ठीक है। आ जाते हैं आज के पहले सवाल पे, देखते हैं आज का पहला सवाल क्या कहता है।
चलो बच्चा जी जल्दी जल्दी फटाफट आ जाइए बिना किसी भी देरी के। और देखिए यहाँ पे क्या कह रखा है। सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा है कि sec theta minus cos cos theta अगर चौदह के बराबर है तो आपको बताना है फोर्टीन सेक थीटा अगर एक्स है तो एक्स का मान बताना है। जी हाँ, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये पूछा है, पर टाइपिंग यहाँ पे क्या ये लोग करते हैं हम क्या बताएं, कोई बात नहीं। Sir x plus one by x अगर बराबर है किसके, x plus one by x अगर बराबर है सेवन पॉइंट फाइव के, तो what is the value of x square plus one by x square. अगर x plus one by x बराबर है किसके, अगर x plus one by x बराबर है आपके सेवन पॉइंट फाइव के, तो क्या वैल्यू होगी x square plus one by x square के। जल्दी करके दिखाइए, quick, we don't have enough time. बढ़िया खूबसूरत और सुंदर तरीके से आप कर सकते हैं। हाँ बहुत बढ़िया, देखिए थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा, बहुत ही खूबसूरत बहुत ही सुंदर तरीके से चीज है। सबसे पहली बात आपकी ये है कि अगर x plus one by x अगर आपका सेवन पॉइंट फाइव है तो x square plus one by x square क्या होगा, सेवन पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर और माइनस की क्या, माइनस की टू, सात दशमलव पांच का होल स्क्वायर और माइनस क्या, माइनस का टू। अब भाई साहब सेवन पॉइंट फाइव का स्क्वायर है भाई साहब, पांच का स्क्वायर पच्चीस लास्ट में, सात के आगे आएगा आठ, आठ सत्ते छप्पन, तो सवाल को उत्तर छप्पन दशमलव दो पांच में से दो घटाना है, सवाल को उत्तर आ जाएगा फिफ्टी फोर पॉइंट टू फाइव, यानी ऑप्शन नंबर कौन भाई साहब, option number A. Option number कौन भाई साहब, ऑप्शन नंबर ए, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। एग्जैक्ट आपके सवाल का उत्तर ऑप्शन नंबर ए है। क्या हमने किया, हमने बस ये कहा कि अगर x plus one by x अगर आपके d के बराबर है तो भाई साहब x square plus one by x square ये निश्चित तौर पे बराबर होगा d स्क्वायर माइनस टू के। किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा d स्क्वायर माइनस टू के, and we can say this will be the seven point five का स्क्वायर माइनस टू, और सवाल को उत्तर आप बड़े प्यार से कह सकते हो फिफ्टी फोर पॉइंट टू फाइव। अगला सवाल, किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर अगर आप बीस परसेंट, चालीस परसेंट और पचहत्तर परसेंट की क्रमागत छूट के लिए एकल समतुल्य छूट क्या होगा? तो कॉन्टिन्यूअस आपको तीन डिस्काउंट दिया गया है। जो आपको पहला डिस्काउंट है अगर आप ध्यान से देखें तो कितने का है, बीस परसेंट का, दूसरा आपका चालीस परसेंट का, तीसरा आपका है भाई साहब सेवेंटी फाइव परसेंट का। अब आपका इसका एकल यानी कि एक सिंगल कितने डिस्काउंट के बराबर होगा आपको ये बताना। जल्दी करिए सर, समय बहुत कम है आपके पास। आपके अंदर सबसे बड़ी गलती सर यही है कि आप लोग थोड़ा वो सर सेशन वेशन शेयर नहीं कर रहे हैं।
जल्दी मालिक। आप सभी को तो सबसे पहले रामनवमी की हार्दिक बधाई। रामनवमी आपका बहुत अच्छा हो, बहुत सुखमय और बहुत ही सुखमय बीते। पहली बात तो मैं ये कहना चाहूंगा। दूसरी बात मैं आप सभी से ये कहना चाहूंगा कि आप जिन लोगों ने अभी तक हमारे प्यारे सेशन को शेयर नहीं किया है वो क्या कर रहे हैं सर, सेशन को शेयर कर दीजिए। जब आप सेशन को शेयर करते हैं तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है और वो मोटिवेशन जो है वो हमें और ज़्यादा कार्य करने पे मतलब मजबूर कर देता है। मजबूर कह सकते हैं जी बिल्कुल, कि मन ना है तब भी हम और, और मन से करते हैं और ज़्यादा करते हैं और देर तक करते हैं। देखिए सर क्या है, किसी वस्तु के अंकित मूल्य पे 20%, 40% और भाई साहब 75% की क्रमागत छूट है। तो भाई साहब पहला छूट जो आपका 20 है, सबसे पहले ना आप 20% और 40% को मर्ज करिए। अगर आप 20% और 40% को मर्ज करेंगे तो ये जो डिस्काउंट आएगा वो आएगा 20 प्लस 40 और गुणा 20 गुणे 40 भागा 100। जी हाँ, क्या आएगा, 20 प्लस 40 माइनस 20 गुना 40 भागा 100, यानी अल्टीमेट कहेंगे ये 0 0 0 0 गया, अल्टीमेट ये 40 और 20 क्या हो जाएगा 60, और 60 में से 8 जाएगा 52। यानी आप कह सकते हैं कि ये जो दो डिस्काउंट है ना, कितने कितने का, ये जो दो डिस्काउंट आपका है ना भाई साहब 30 का और कितने का भाई साहब 88% कह रहे हैं हमारे टुडे ओनली मी। जी हाँ भाई साहब, जो हमारा डिस्काउंट है ना 20 और कितने का, 20 और 40 का, जो 20 और 40 का डिस्काउंट है उसका एकल डिस्काउंट 52% आ रहा है। यानी अगर आपने 20% और 40% को ऐड किया तो इसका जो एक डिस्काउंट आएगा, एक सिंगल डिस्काउंट आएगा, this will be what, this will be the 52%। और इस 52% को 75% में ऐड करिए तो ये हो जाएगा 52 प्लस 75 और माइनस क्या होगा, माइनस 52 गुना 75 भागा 100। अब भाई पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ और चार से काटे बावन को तेरह बार में तेरह तिहाई उनचालीस। सवाल को उत्तर पचहत्तर प्लस बावन अगर देखेंगे पांच दो सात और सात पांच बारह, एक सौ सत्ताईस माइनस उनचालीस। सर एक सौ सत्ताईस में से पहले सत्ताईस घटा दीजिए और फिर बारह घटा दीजिए। सर ऑब्वियस सी बात है यहाँ अट्ठासी बचेगा, अट्ठासी बचेगा। और सवाल का उत्तर क्या हो जाएगा भाई, सवाल का उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बिल्कुल सही है। अगला सवाल, सवाल नंबर चार देखना। यदि किसी परिवार में 24 दिन के लिए चीनी की खपत 6 केजी है, तो भाई कोई परिवार है जिसमें सिर्फ 24 दिन के लिए चीनी की खपत 6 केजी है, तो 18 दिनों के लिए चीनी की खपत क्या होगी? ये एक बहुत ही बेकार सा सवाल है, मुझे इसमें कोई जान नहीं लगा सर, मुझे इसमें कोई जान नहीं लगा। अब आप इसे कैसे करते हो ये आप बताओ, जल्दी करके दिखाओ, क्विक। सर आप इसे कैसे करोगे ये आप जल्दी करके दिखाओ।
हम्म सर चौबीस दिनों के लिए कितना खपत है सर? सर चौबीस दिनों के लिए छह के जी, एक दिन का खपत क्या होगा सर? छह बटा चौबीस। और सर अठारह दिनों के लिए क्या होगा सर? ऑब्वियस सी बात है गुना अठारह। तो चौबीस दिन में अगर हम छह के जी चीनी खा जाते हैं तो एक दिन में खाएंगे छह बटा चौबीस के जी चीनी, और अठारह दिन में गुना अठारह, छह चौके सर चौबीस, और अठारह बटा चार का मतलब क्या होगा? साढ़े चार। यानी आप ये कह सकते हैं बड़े प्यार से कि हम अठारह दिन में साढ़े चार के जी चीनी खा जाएंगे। ऑप्शन नंबर कौन? ऑप्शन नंबर डी। सवाल नंबर पांच। सवाल नंबर कौन? सवाल नंबर पांच। यदि किसी परिवार में चौबीस दिनों के लिए चीनी की खपत, अरे हाँ, एक वस्तु का क्रय मूल्य छह छह हजार चार सौ पचास है। एक वस्तु है जिसका क्रय मूल्य छह हजार चार सौ क्या है? पचास है। आगे लिखा गया है यदि इसे सोलह परसेंट लाभ पे बेचा जाता है तो इसका विक्रय मूल्य कितना होगा, और अगर हम इसे सोलह परसेंट प्रॉफिट पे बेचते हैं तो भाई साहब हमारा क्या लिखा गया है, तो इसका विक्रय मूल्य कितना होगा। भाई साहब एक वस्तु है जिसका क्रय मूल्य छह हजार चार सौ पचास है, एक वस्तु जिसका क्रय मूल्य, एक वस्तु जिसका कॉस्ट प्राइस छह हजार चार सौ पचास है, यदि इसे सोलह परसेंट लाभ पे बेचा गया तो भाई साहब इसका विक्रय मूल्य क्या होगा। क्या बकवास सवाल है, जल्दी करके दिखाओ, कुछ है इसमें? आप सीधे सीधे कहोगे अगर कॉस्ट प्राइस आपका छह हजार चार सौ पचास है, आप उसका सीधे सीधे एक सौ सोलह परसेंट निकाल दो। अब बस यही सवाल का उत्तर हो गया। अब आप ये मत कह देना एक सौ सोलह परसेंट क्या होता है, भाई ये कुछ नहीं है, जीरो से जीरो चला गया। भाई आप ये पांच से काटोगे ऑब्वियस सी बात है ये दो हो जाएगा, इसको भी पांच से काट दो, ये बारह पंचे साठ और नौ पंचे पैंतालीस, आप कह सकते हो नौ पंचे पैंतालीस का पांच कैरी फॉरवर्ड एक, और पांच दूना दस और चार का चार कैरी फॉरवर्ड, भाई साहब क्या हो जाएगा भाई साहब एक, पांच और एक छह, जी हाँ एक सौ उनतीस, और इसको दो से काट दो ये बन जाएगा आपका फिफ्टी एट। तो फिफ्टी एट में एक सौ उनतीस की गुणा करनी है, यानी सवाल का उत्तर अंठावन सौ, यानी आठ अठानवे बहत्तर, इकाई अंकों पे दो चाहिए, तीन जगह दो है। अरे बाप रे बाप, और भी अरे यार यहाँ पे नंबर भी ऐसे फ्लिप कर रखा है ना कि डिजिटल रूट सेम हो जाएगा। जी हाँ, अब डिजिटल रूट पे भी ना जा सकते हैं, कैसे जाएंगे आप? ऑब्वियस सी बात है अगर आपको जाना भी होगा, मान लिया जाए थोड़ी देर के लिए कि अगर आप सोचेंगे कि डिजिटल रूट पे जाएंगे तो डिजिटल रूट पे कैसे जाएंगे, यहाँ पे नंबर ही सेम है। डिजिटल रूट पे तब जाया जाता है ना जब नंबर्स अलग अलग हो, जैसे यहाँ पे देखिएगा सात चार आठ दो, नंबर्स को जोड़िएगा तब भी सेम आएगा। तो यहाँ पे मैं दूसरा तरीका कोई लगाने का ध्येय मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं यहाँ पे कुछ लगा भी पाऊँ, मुझे अल्टीमेट लग रहा है कि यहाँ पे गुणा कर, करना पड़ेगा। ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन एक चीज तो मैं समझ सकता हूँ कि जब भी कभी सवाल का उत्तर होगा तो ऑब्वियस सी बात है ये ये नहीं होगा, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है। ठीक है, बहत्तर चौहत्तर और अठहत्तर बेरासी, तो भाई मैं लास्ट का टू डिजिट भी अगर फाइंड आउट करता हूं तो ये दोनों फंस जाएगा।
अगर ये हुआ तो ये निकल जाएगा, इससे बढ़िया आगे से देख लूं तो भाई बारह सीधे सीधे fifty eight hundred, fifty eight hundred plus उनतीस गुणा उनतीस और गुणा दो, यानी उनतीस का स्क्वायर प्लस दो इकहत्तर, और इधर से हो जाएगा सत्तर और फिर चार चौहत्तर, चौहत्तर के आसपास, यानी कि ऑब्वियस सी बात है seven four eight two, option number A. जी हाँ, ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर ए सेवन फोर फोर टू। भाई साहब सवाल का उत्तर टुडे ओनली मी बिल्कुल सही आपके सवाल का उत्तर। अगला सवाल है सवाल नंबर सात, देखिएगा थोड़ा कैलकुलेटिव है था वो सवाल। सत्ताईस सौ मूल्य के उत्पाद बेचना चाहता है। देखिए एक दुकानदार रुपए सत्ताईस सौ मूल्य के उत्पाद बेचना चाहता है, लेकिन उसके पास विकल्प दो विकल्प थे, पहला दस परसेंट और पंद्रह परसेंट का छूट देना और दूसरा पच्चीस परसेंट का छूट देना। दोनों विकल्पों में कितना अंतर है, यानी कि अगर दोनों विकल्पों को देखा जाए तो दोनों के सेलिंग में मेरे को कितना अंतर है। देखिए एक आइटम है जिसका जो मूल्य है सत्ताईस सौ, यानी किसी आइटम का अंकित मूल्य सत्ताईस सौ है। एक बार मैंने दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की छूट पे बेचा, एक बार मैंने क्या किया दस प्रतिशत और पंद्रह प्रतिशत की छूट पे बेचा, और एक बार मैंने पच्चीस परसेंट की छूट पे बेचा। एक बार मैंने दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की छूट पे बेचा, और एक बार मैंने क्या किया, एक बार मैंने इसे पच्चीस परसेंट की छूट पे बेचा। इन दोनों के छूट के बीच का डिफरेंस क्या है, इन दोनों के छूट के बीच का डिफरेंस क्या है, जल्दी करके बताओ क्विक। आज का दिन कौन सा है सर? आज दिन बुधवार है ना, बुधवार है, कौन सा है आज, कितनी तारीख? रामनवमी आज है ना भाई साहब, कितना तारीख है आज? सत्रह, आज बुधवार है। हाँ बप्पा जी कह रहे सवाल का उत्तर फोर्टी पॉइंट फाइव। देखते भाई साढ़े चालीस सही है गलत है, समझो पहले। पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि एक दुकान, एक वस्तु का जो मूल्य है ना वो जो भी है अलग बात है, आप ना दो अलग अलग छूट दे रहे हो। एक छूट आपका दस परसेंट और पंद्रह परसेंट का है, पता है आपको दस परसेंट और पंद्रह परसेंट का जो एकल छूट होगा ना वो दस परसेंट प्लस पंद्रह परसेंट और माइनस दस बटा पंद्रह गुणा सौ के बराबर है। ये अल्टीमेट पच्चीस माइनस वन पॉइंट फाइव और पच्चीस में से दो चला जाएगा तो तेईस। ये जो डिस्काउंट है वो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का है। अगर आप मान लो, अगर आप कॉम्बाइंड दो डिस्काउंट पे आते हो, जो पहला वाला डिस्काउंट है कितने का है भाई साहब, वो आपका दस परसेंट का है, जो दूसरा वाला डिस्काउंट है कितने का भाई साहब, पंद्रह परसेंट का है। इन दोनों का जो कंबाइंड डिस्काउंट है ना, this will be the overall twenty three point five. लेकिन अगर आप, अगर आपसे मैं थोड़ी देर के लिए ये कहूं कि इसका जो अगर जो सेकंड फेज है, उस सेकंड फेज के अनुसार जो दूसरा डिस्काउंट है वो पच्चीस परसेंट का है। अब इन दोनों का डिफरेंस क्या है, वन पॉइंट फाइव परसेंट का है भाई साहब, तो इन दोनों का डिफरेंस वन पॉइंट फाइव परसेंट का है। तो बट ऑब्वियसली बात है, ये कहेंगे कि जो आपका डिफरेंस आ रहा है डिस्काउंट का वो सत्ताईस सौ का डेढ़ परसेंट है, परसेंटेज से डबल जीरो गया, सत्ताईस सौ गुना सत्ताईस गुना डेढ़, सत्ताईस गुना सत्ताईस से कम सत्ताईस, और सत्ताईस का आधा क्या हो जाएगा साढ़े तेरह, यानी आप कहेंगे थर्टी नाइन पॉइंट फाइव मेरा तो आ रहा भाई साहब, थर्टी नाइन पॉइंट फाइव ये तो मेरा तो आ रहा भाई साहब। हाँ जी, 39.5 ना भाई। हैप्पी रामनवमी आपको भी, हर हैप्पी रामनवमी, रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। मेरे को तो यहाँ पे जो डिफरेंस नजर आ रहा है वो आ रहा है 1.5% का 2700 का। तो आप देखोगे यहाँ पे तो तेरह तिहाई भाई साहब, सबसे पहले तो 27 से कम 27 और 27 का आधा, 27 का आधा साढ़े तेरह। तो भाई साहब अरे हाँ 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 हाँ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हम लोगों से एक छोटा सा जोड़ने में मिस्टेक हो गया ना, जोड़ने में मिस्टेक हो गया ना। देखो सत्ताईस से कम सत्ताईस और सत्ताईस का आधा तो मैंने कहा साढ़े तेरह आपको, हम्म साढ़े तेरह, सत्ताईस और तेरह क्या हो जाएगा भाई साहब चालीस, चालीस और पांच फोर्टी पॉइंट फाइव तो आ रहा है सवाल का उत्तर। मैंने गलती से साढ़े उनचालीस लिख दिया जी, गलती से साढ़े उनचालीस लिख दिया, बिल्कुल जी हाँ, गलती से साढ़े उनचालीस सौ लिख दिया। मैं क्षमा चाहूंगा, मैं फिर से बोल दूं क्या हुआ था, एक बार और सुन लो। सत्ताईस इक्कम सत्ताईस और सत्ताईस का आधा मैंने जोड़ा था तो वो होता है भाई साहब साढ़े तेरह, और साढ़े तेरह और सत्ताईस को अगर आप जोड़ोगे तो ऑब्वियस सी बात है छब्बीस और तेरह उनचालीस हो जाता है, तो उनचालीस और इकचालीस और आधा साढ़े चालीस, जी हाँ फोर्टी पॉइंट फाइव, फोर्टी थ्री गलत है, फोर्टी पॉइंट सही है जी हाँ। एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है, घन का आयतन क्या होगा? एकदम बोकबाज सवाल है, एकदम पिद्दी पिद्दी सवाल है, कह सकता हूं इसकी कोई औकात नहीं आपके सामने। भाई घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है, अगर घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसका मतलब यह है कि आप कहेंगे डायरेक्ट वे में कि सिक्स ए स्क्वायर की वैल्यू जो है वो 96 सेंटीमीटर स्क्वायर है। आपने कहा हाँ। किसी भी घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है छह गुणा भुजा का स्क्वायर, तो छह गुणा ए का स्क्वायर बराबर है छियानवे के। भाई छह गुणा ए का स्क्वायर बराबर है छियानवे के, छह से काटेंगे छियानवे को सोलह बार में, ए स्क्वायर की वैल्यू सोलह तो ए का मान चार आ जाएगा। और चूंकि आपने कहा कि ए का मान चार आ जाएगा तो आपको क्या निकालना, आयतन निकालना है। आयतन क्या होता है, भुजा का क्यू यानी चार का क्यू, चार का क्यू क्या हो जाएगा भाई चौसठ, चार का क्यू क्या हो जाएगा भाई चौसठ। जी हाँ, क्योंकि आपको अच्छे से पता है मेरे भाई कि किसी भी घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब यानी ए का क्यूब, और ए का क्यूब यानी कि चार का क्यूब, और चार का क्यूब कितना होता है भाई सब चौसठ। यही सवाल का उत्तर है। अगला सवाल, सवाल नंबर नौ, अगला सवाल सवाल नंबर नौ जल्दी करके दिखाना। मुझे तो बहुत ही शानदार सवाल लगा ये, पता नहीं आप लोगों ने अभी तक क्यों नहीं किया, इतना देर क्यों कर दिया यार।
आर ए और आर बी केंद्र ओ वाले वृत्त के बाहर एक उभयनिष्ठ बिंदु आर से दो स्पर्श रेखाएं हैं। अरे बाप रे, अरे बाबा, वृत्त की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर लिखा हुआ है। जेड ए आर बी का मान 70 डिग्री है, तो कोण ए ओ बी का मान क्या होगा? भाई बढ़िया सवाल मेरे को मिल गया एक सवाल को उत्तर 110 डिग्री पप्पा भाई ने कहा, पहले चौसठ, अच्छा चौसठ पिछले वाले सवाल को उत्तर कहा था, इस वाले के कह रखा बच्चा पप्पा भैया कह रहे 110 डिग्री। सही है सही है सही है, देखते कितना सही कितना गलत है भाई, आराम से देखो, मेरे को भी बहुत मजा आता है ऐसे। देखो यहाँ पे ध्यान से, सबसे पहले मैंने एक सर्कल बनाना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, इस सर्कल को थोड़ा सा आगे पीछे करूंगा। जी हाँ, अब इस सर्कल का जो केंद्र है ना वो ओ है। मैं सबसे पहले यहाँ पे एक बिंदु डाल रहा हूँ और इस बिंदु को हमने ओ कह दिया, कोई दिक्कत ना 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 ना। अब लिखा हुआ है इसके कि भाई आ, बाह उभयनिष्ठ बिंदु आर से दो, उभयनिष्ठ बिंदु आर है, आर से भाई सब एक आर बिंदु है, इससे दो स्पर्श रेखा इस पे खींची गई है, मतलब एक एक तो रेखा बिल्कुल ऐसे खींची गई है और एक स्पर्श रेखा बिल्कुल यूं, देखो यहां से एक स्पर्श रेखा ऐसे और एक यहां से स्पर्श रेखा बिल्कुल ऐसे, दो स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं। वैसे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये स्पर्श रेखा थोड़ा ज्यादा कैजुअल हो गया है, इसको थोड़ा सा ऐसे ये कर पाएंगे क्या, हल्का टिल्ट, एकदम सही है। दो स्पर्श रेखाएं ध्यान से देख सकते हैं खींची गई हैं आर से। अब लिखा गया इसकी त्रिज्या भाई साहब छह सेंटीमीटर है, कोई बात नहीं, वृत्त की त्रिज्या छह सेंटीमीटर है। आर ए आर बी मतलब भाई साहब दो बिंदु है, एक आर ए है और एक आर बी है। अब क्या लिख रखा है, और वृत्त की त्रिज्या छह सेंटीमीटर है। एक बड़ी खूबसूरत सी बात निकल के आई है, जेड ए आर बी का मान सत्तर डिग्री है। देखिए सबसे पहले एक बात समझ लीजिए, यहाँ जेड है ही नहीं, यहाँ पे कोण का सिंबल होगा और टाइपिंग मिस्टेक होते हुए यहाँ पे जेड आ गया होगा। सवाल पढ़ने से ये साफ साफ पता चल रहा है कि यहाँ जेड नहीं होगा, यहाँ पे कोण ए आर बी का मान होगा। और ऐसे भी जब भी कभी किसी एंगल को डिनोट करते हैं तो हम लोग तीन पॉइंट को लिखते हैं, चार पॉइंट तो मैंने पहली बार लिखता देखा है। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि कोण कौन सा, कोण ए आर बी, ये वाला कोण आपका सत्तर डिग्री का है, ठीक है। कौन सा कोण पूछा है, ए ओ बी, ये वाला कोण आपसे पूछा गया, ये वाला कोण आपसे पूछा गया। वैसे मैं आपसे बोलना चाहूंगा, आपको पता होना चाहिए, अगर कभी भी आपके पास दो स्पर्श रेखा, सॉरी, एक बिंदु से किसी भी वृत्त पे दो स्पर्श रेखा खींची जाती है, दो स्पर्श रेखा खींची जाती है, याद रखना कुछ ऐसा होता है आपके साथ। ये वाला एंगल अगर थीटा है तो यहाँ पे जो कोण बनेगा वो निश्चित तौर पे हो जाएगा 180 माइनस थीटा, और ये वाला जो एंगल, इसको अगर आप और सटा दोगे तो ये वाला एंगल जो हो जाएगा वो हो जाएगा 180 माइनस थीटा डिवाइडेड बाई टू।
तो आप बड़े प्यार से कह सकते हैं, बहुत ही प्यार से कह सकते हैं, ये वाला कोण अगर 70 डिग्री का है तो ये वाला कोण क्या हो जाएगा, ये वाला कोण 110 डिग्री का होगा। क्यों भाई? क्योंकि इन दोनों को जोड़ने के बाद 180 डिग्री आता है। अब आप पूछेंगे ये प्रॉपर्टी कहाँ से आई, कहाँ से पैदा कर दिया मास्टर, ये बताओ, तो मैं बताना चाहूंगा। सर आपको पता है किसी भी स्पर्श रेखा पे, इस बिंदु से किसी भी स्पर्श रेखा को अगर आप छुबाएंगे, मतलब केंद्र से किसी भी स्पर्श रेखा पे अगर आप केंद्र से और किसी भी स्पर्श रेखा के बिंदु को अगर आप मिलाते हैं तो वहां जो कोण बनेगा ना वो किसी भी हाल में कितने डिग्री का बनेगा, 90 डिग्री का बनेगा। तो आपको अच्छे से पता है कि वृत्त की ऑब्वियस सी बात है, वृत्त की त्रिज्या जो है वो स्पर्श रेखा पे 90 डिग्री का कोण बनाती है। जहां पे स्पर्श वो बिंदु, जहां जिस बिंदु पे वो स्पर्श करता है स्पर्श रेखा, तो इस बिंदु पे वो स्पर्श रेखा स्पर्श कर रहा है तो यहाँ 90 डिग्री बनेगा, यहाँ 90 डिग्री बनेगा। अगर आप थोड़ा ध्यान से और भी देखें, मैं गुलाबी कलर से कुछ हाईलाइट कर रहा हूं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये एक तरीके का आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल, सॉरी ये आप तरीके का आपको एक चतुर्भुज दिख रहा है, एक आप तरीके का आपको क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, और क्वाड्रिलेटरल के सभी कोणों का योग 360 डिग्री होता है। तो ऊपर 90 नीचे 90 90 90 180 डिग्री ये हो चुका है। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि बचा हुआ दोनों भी 180 होना चाहिए, तो ये 70 है तो इसलिए 110। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इस सवाल को थोड़ा करिएगा, बढ़िया क्वेश्चन है। 17 मीटर लंबे और 18 मीटर चौड़े और 3 मीटर ऊंचे घनाभ का अगर आप ध्यान से देखें तो क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो मैं आप सभी से एक बात कहना चाहूंगा, बहुत ही प्यार से सुनना भाई साहब। घनाभ का क्या लिख रखा है भाई साहब, घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना। भाई पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर होता है 2 गुणा L B plus B H और प्लस एच एल, यानी लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई ऊंचाई गुणे चौड़ाई, सॉरी चौड़ाई गुणे ऊंचाई, और सबसे लास्ट है ऊंचाई गुणे लंबाई। तो ध्यान से देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो गुणा एल बी, एल बी का मतलब सत्रह गुणा आठ। तो भाई साहब सत्रह गुणा आठ, अब ये मत कहना सत्रह गुणा आठ कितना हो जाता है, ठीक है। तो भाई साहब अगर आप करेंगे तो ये एक सौ छब्बीस, सॉरी सॉरी हाँ जी, तो अगर आप इसको करेंगे भाई तो ये एक सौ छत्तीस हो जाएगा। प्लस आप ध्यान से देख सकते हैं आठ गुना तीन ये हो जाता है चौबीस। सर फिर देख सकते हैं सत्रह तीन क्या हो जाएगा सर इक्यावन। अगर आप बहुत अच्छे से देखोगे तो एक सौ छत्तीस में चौबीस को जोड़ जोड़ोगे एक सौ साठ हो जाएगा, और एक सौ साठ में अगर आप इक्यावन को जोड़ोगे तो बट ऑब्वियस सी बात है ये दो सौ इक्कीस हो जाएगा। और सॉरी एक सौ साठ प्लस इक्यावन आपका एक सौ ग्यारह हो जाएगा, दो सौ ग्यारह हो जाएगा, और दो सौ ग्यारह का डबल करोगे चार सौ बाईस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन? Option number D. Option number कौन? ऑप्शन नंबर डी। ना इससे कम और ना इससे ज्यादा। बोलिए हाँ या ना? बिल्कुल चार सौ बाईस ही आ रहा है, बिल्कुल सही है। बप्पा भाई ने पूरा एक्सप्लेन करके यहाँ पे लिखा है, बहुत अच्छी बात है बप्पा भैया। अगले सवाल पे आइए, सवाल नंबर ग्यारह लिख रखा है यहाँ पे बहुत ही प्यार से, राम एक कार्य को अठारह दिन में पूरा कर सकता है, रीना उसी काम को बारह दिन में करती है। तो राम ने किसी काम को अठारह दिन में पूरा किया, रीना ने उसी काम को बारह दिन में पूरा किया, और श्याम की मदद से वे काम जो है वो छह दिन में पूरा करते हैं। अब श्याम जी अगर मदद करने आ जाए तो ये पूरा काम जो है वो छह दिन में क्या होगा, निपट जाएगा। अब आपसे मैं एक बात कहना चाहता हूं कि भाई श्याम अकेले समान कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा? श्याम जो है वो समान कार्य को अकेले कितने दिनों में क्या है भाई साहब पूरा करेगा, ठीक है भाई जल्दी कर लेना भाई, बहुत बढ़िया सवाल है। अब लिखा हुआ श्याम अकेले सामान्य काम को कितने दिनों में पूरा करेगा, कैसे करूंगा वो देखो। सबसे पहले राम ने किसी काम को कितने दिन में किया, अठारह दिन में। राम ने किसी काम को कितने दिन में किया जी, अठारह दिन में किया। आपने कहा हाँ जी अठारह दिन में किया। और क्या नाम है भाई, रीना किसी काम को कितने दिन में करती है, रीना करती है बारह दिन में। Are I for Reena, Reena करती है बारह दिन में। लेकिन अगर ना राम, रीना और भाई श्याम जी अगर मिल जाते हैं ना तो ये सारा काम निपट जाता है कितने दिन में भाई सब, छह दिन में।
क्या लिख रखा है? राम जो है वो किसी काम को करते हैं अठारह दिन में, आपने कहा हाँ। श्याम उसी काम को करते, रीना उसी काम को करती है बारह दिन में, आपने कहा फिर से हाँ। साथ ही साथ अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई आ, श्याम की मदद से ये तीनों लोग जो है वो छह दिन में काम पूरा करते हैं। यानी राम और रीना के साथ अगर श्याम जी आते हैं तो काम छह दिन में पूरा होता है। सबसे पहले आप टोटल वर्क निकालो। अगर टोटल वर्क निकालोगे तो अठारह, बारह और छह का एलसीएम क्या होगा? वैसी संख्या जो बारह, छह और अठारह तीनों से कटे वो तो छत्तीस है भाई। इसकी एफिशिएंसी क्या है भाई साहब? तीन, सॉरी इसकी एफिशिएंसी क्या है भाई साहब? दो है। इसकी एफिशिएंसी क्या है भाई साहब? तीन है। इसकी एफिशिएंसी क्या है भाई साहब? छह। देख लीजिए, राम जो है वो अठारह दिन में छत्तीस लड्डू बनाते हैं, तो सॉरी अठारह दिन में छत्तीस लड्डू बनाते हैं तो एक दिन में दो लड्डू बनाएंगे। उसी प्रकार से श्याम बारह दिन में छत्तीस लड्डू बनाते हैं, एक दिन में तीन, और ये तीनों मिलकर छह दिन में छत्तीस लड्डू, एक दिन में छह। अब आप देख सकते हैं राम की एफिशिएंसी दो, रीना की एफिशिएंसी तीन, तो राम प्लस रीना प्लस श्याम की एफिशिएंसी छह। आप बताओ राम प्लस रीना की एफिशिएंसी क्या है? पांच है, तो बचा एक जो है किसकी एफिशिएंसी होगी भाई सब? श्याम की एफिशिएंसी होगी। श्याम एक दिन में एक लड्डू बनाते हैं, श्याम एक दिन में एक लड्डू बनाते हैं तो छत्तीस लड्डू बनाने में श्याम को छत्तीस दिन लगेगा। ऑप्शन नंबर कौन? Option number B. Option number कौन? Option number B. भाई श्याम को एक दिन में एक लड्डू बनाता है तो छत्तीस लड्डू बनाने में भाई साहब छत्तीस बटा एक यानी कि छत्तीस दिन लगेगा। केंद्र ओ वाला एक वृत्त में चाप सीडी के केंद्र पर साठ डिग्री कोण बनाता है, तो भाई जिसकी त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है, सीडी का लंबाई बताओ, सीडी का लंबाई बताओ, सीडी की लंबाई बताओ, जल्दी करना भाई। सीडी आपकी चाप है, चाप की लंबाई बतानी है। चांप की लंबाई क्या होती है? चांप वो नहीं है भाई साहब, चांप वो खाने वाला चाप नहीं है, जी हाँ, वो वेज चॉप, वो क्या बोलते हैं पनीर चॉप, काजू चॉप, वो वाला चॉप नहीं है भाई, ये कुछ और है, समझ के देखो। सबसे पहले तो आप एक बात समझने की कोशिश करिए, हमारे पास एक सर्कल है, आपने कहा हाँ सर्कल है, इस सर्कल का केंद्र ओ है, आपने कहा हाँ जी सर्कल का केंद्र आपका ओ है। अब आप ध्यान से देखिएगा, ये ना अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये सी डी है, ये सी ए भाई साहब है और ये डी है भाई साहब, ठीक है। तो हमारे पास एक ऑब्वियस सी बात है सर्कल है, और सर्कल पे जो है वो सी डी हमारे पास एक चाप है, और ये जो सी डी चाप है वो केंद्र ओ पे कितना डिग्री का कोण बना रहा है? साठ डिग्री का कोण बना रहा है। कितने डिग्री कोण बना रहा है भाई साहब? साठ डिग्री का कोण बना रहा है। अब आप अच्छे से पता है जिसकी त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है, त्रिज्या इसकी इक्कीस है, ये भी वाला भी इक्कीस और ये वाला भी क्या हो जाएगा भाई इक्कीस। अब लिखा गया है क्या, सी डी की लंबाई बताइए। आपको ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको चाप की लंबाई चाहिए, मैं बहुत ही प्यार से कहना चाहूंगा, अगर आपको किसकी लंबाई चाहिए, अगर आपको चाप की लंबाई चाहिए तो चाप सीडी की जो लंबाई होगी वो क्या होगी, थीटा बटा तीन सौ साठ।
गुना टू पाई आर. थीटा के जगह साठ लिखेंगे, साठ बटा तीन सौ साठ गुना टू के जगह टू, पाई के जगह लिखेंगे बाईस बटा सात और आर के जगह क्या लिखेंगे इक्कीस। बोलो हाँ या ना। क्या लिखा आपने, आपने क्या समझा? थीटा बटा तीन सौ साठ गुना टू पाई आर, ये क्या है? अगर आप ध्यान से देखें सी डी क्या है, सी डी आपके चाप की लंबाई, सी डी आपकी क्या है, सी डी आपकी चाप की लंबाई है। और जो चाप की लंबाई है वो किसके बराबर है, चाप की लंबाई बराबर है थीटा बटा तीन सौ साठ गुना टू पाई आर के, जहां पे थीटा का मान साठ डिग्री है, तीन सौ साठ तीन सौ साठ के बराबर होगा। और आप ध्यान से देखिए तो टू की जगह दो, पाई के जगह बाईस बटा सात और आर के जगह इक्कीस। साठ से काटेंगे इसको छह बार में, छह से काटेंगे इसको तीन बार में, तीन गुना सात इक्कीस से इक्कीस कट गया, केवल और केवल क्या बच रहा, बाईस बच रहा, केवल और केवल क्या बच रहा, बाईस बच रहा। और ये जो बाईस बचा वही सेंटीमीटर में इस चाप की लंबाई है। चाप की लंबाई का मतलब क्या है, ये जो मैंने रेड कलर से जो लाइन बनाया ना एरो दिखाते हुए, वही आपकी चाप की लंबाई है। जी बिल्कुल, जो आर्क लेंथ जिसको बोलते हैं। ठीक है भाई साहब, अगला सवाल है सवाल नंबर कौन, सवाल नंबर तेरह, इसको करके दिखाओ। सवाल नंबर कौन, सवाल नंबर तेरह, इसको करके दिखाओ जल्दी। सर अभी तक आपके प्रश्न को उत्तर ना आया मालिक। भाई इस जन्म सवाल को उत्तर निकालना है, अगले जन्म नहीं जाना है। संजना स्थिर जल में 9 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चाल से नाव चला सकती है, उसे नदी की धारा के प्रतिकूल, देखिए प्रतिकूल का मतलब होता है विरुद्ध, वो नदी की धारा के विरुद्ध जाती है। कितना विरुद्ध जाती है? निश्चित दूरी तय करने में धारा के अनुकूल समान दूरी तय करने से लगने वाले समय से दोगुना समय लगता है। यानी कि आप धारा के विपरीत जाने में उसे जो समय लगता है उसका दोगुना समय उसे लौटने में लग जाता है। आपने समझा? बोले बोले हाँ जी सर समझा। मेरी बातों को सुनो, क्या लिखा गया है? लिखा हुआ है ये कि धारा की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में क्या है। देखिए एक बात समझिएगा, अगर आपका डिस्टेंस सेम है, मेरी बातों को बहुत अच्छे से समझो, अगर आपका क्या सेम है, अगर आपका डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम है तो स्पीड के रेशियो का ठीक उल्टा टाइम का रेशियो होगा, या फिर आप कह सकते हैं टाइम के रेशियो का ठीक उल्टा स्पीड का रेशियो होगा। तो आप एक बात कह सकते हैं यहाँ पे, देखो यहाँ पे पहले मैं आपसे यहाँ पे लिख दूं, पहले सबसे पहले मैं आपसे लिखना चाहूंगा कि एक अप स्ट्रीम है और एक डाउन स्ट्रीम है। यहाँ पे टाइम है और यहाँ पे स्पीड है। अप स्ट्रीम का मतलब क्या होता है, जब आप धारा के प्रतिकूल चलते हैं तो उसे हम अप स्ट्रीम कहते हैं, और जब आप धारा के अनुकूल चलते हैं तो इसे हम डाउन स्ट्रीम कहते हैं। अप स्ट्रीम में हमारा स्पीड घट जाता है क्योंकि हम अपोज करके चलते हैं, और डाउन स्ट्रीम में हमारा स्पीड बढ़ जाता है क्योंकि हम धारा के साथ चलते हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मुझे धारा के प्रतिकूल एक निश्चित दूरी तय करने में धारा के अनुकूल समान दूरी तय करने से दोगुना समय लगता है। इसका मतलब मुझे डाउन स्ट्रीम में जो टाइम लगता है वो भाई सॉरी जो मुझे अप स्ट्रीम में जो टाइम लगता है वो डाउन स्ट्रीम से डबल लगता है। देखिए जब आप अप में जाएंगे ना तो सीधी सीधी बात है कि आपका स्पीड क्या हो जाएगा, इसका स्पीड जो है वो घट जाएगा। क्यों? क्योंकि आप जिस तरफ बढ़ रहे हैं वो आपको जो आपका जो धारा है ना वो आपको अपोज करेगा, आपको पीछे ढकेलेगा, आपको आगे बढ़ना है। ठीक है, तो आपने ध्यान से देखा जो अप स्ट्रीम का स्पीड है वो डाउन का क्या है भाई सब double. Point number one clear है? हाँ सर क्लियर है। अगला देखिएगा, आगे के पॉइंट्स को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जो अप स्ट्रीम में हमारा स्पीड है वो डाउन का डबल है, यानी डाउन स्ट्रीम के स्पीड को एक कहेंगे तो अप स्ट्रीम का स्पीड क्या हो जाएगा भाई सब दो हो जाएगा। सॉरी डाउन स्ट्रीम के टाइम को एक कहेंगे तो अप स्ट्रीम का टाइम हो जाएगा दो हो जाएगा। लेकिन अगर मैं चर्चा करूं इसकी किसकी, अगर मैं चर्चा करूं स्पीड की तो अप स्ट्रीम का स्पीड एक हो जाएगा और डाउन स्ट्रीम का स्पीड दो हो जाएगा। अगर मैं बोट का स्पीड निकालना चाहूं तो बोट का स्पीड होता है up plus down divided by two, तो दो और एक तीन, तीन का तीन बटा दो। और डाउन स्ट्रीम का स्पीड मैं निकालना, सॉरी बोट कह रहा हूँ, वाटर का स्पीड अगर मैं निकालना चाहूंगा तो वो होता है up minus down divided by two, sorry down minus up divided by two, तो दो माइनस एक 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 बटा दो हो जाएगा। ध्यान से मैं फिर से कहना चाहता हूं, बोट का स्पीड क्या होगा, बोट का जो स्पीड होता है भाई साहब वो क्या होता है, वो होता है अप, देखो बोट का स्पीड होता है up plus down divided by two, और वाटर का स्पीड क्या होता है down minus up divided by two. ठीक है भाई साहब, तो एक तो हो गया तीन बटा दो और एक हो गया एक बटा दो। अगर आप ध्यान से देखोगे, इत्मीनान से देखोगे तो हर जगह दो से मल्टीप्लाई कर दो। अगर हर जगह दो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये दो हो जाएगा, ये आपका चार हो जाएगा, ये आपका तीन हो जाएगा और ये आपका एक हो जाएगा। ठीक है भाई, अब आप ध्यान से देखो लिख रखा है क्या लिखा है, स्थिर जाल में जो स्थिर जल में जो चाल है वो नौ की है, यानी बोट का स्पीड नौ का, तीन बराबर नौ के, एक बराबर तीन के। पूछा गया धारा के चाल क्या है, तो भाई साहब एक बराबर तीन के। सवाल का उत्तर थ्री किलोमीटर पर आवर का। बोलो हाँ या ना, आप कहोगे हाँ जी सर। बढ़े आगे, आपने कहा हाँ। चलो देखो भाई, A plus B plus C की वैल्यू आपकी बीस है और A square plus B square plus C square आपका टू सिक्सटी टू है। अब आपसे कहा गया क्या A B plus B C plus C की वैल्यू निकालो। ये बहुत आसान है, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, तो A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है sir A square plus B square plus C square plus two into, ये देखना क्या होता है, two into A B plus B C और प्लस सी ए।
A B plus B C और प्लस क्या होगा मेरे भाई, सी ए। चलो यहां तक आपने सीख लिया, मुझे कोई दिक्कत नहीं, आपको कोई दिक्कत नहीं, गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं। Sir A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है? ऑप्शन नंबर टू कह रहा था बच्चा, किसका ऑप्शन नंबर टू का है भाई? तीन, तीन तो है ही नहीं यहाँ पे, एक है ऑप्शन नंबर टू में। ठीक है, बात समझने की कोशिश करना क्या है, A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है A plus A square plus B square plus C square और प्लस दो गुना A B plus B C plus C A. इसका मतलब ये कह सकते हैं A plus B plus C अगर बीस है, यानी आप कहेंगे बीस का स्क्वायर बराबर क्या होगा, बराबर होगा आपका टू सिक्सटी टू। बीस का स्क्वायर बराबर किसके, बीस का स्क्वायर बराबर है A square plus B square plus C square, यानी कि बीस का स्क्वायर बराबर है टू सिक्सटी टू और प्लस क्या, और प्लस दो गुणा A B plus B C और प्लस सी ए। ठीक है, बीस का स्क्वायर चार सौ, चार सौ में से दो सौ बासठ घटाओ, अगर आप चार सौ में से दो सौ बासठ घटाइएगा एक सौ अड़तीस बचेगा, और वन थर्टी एट बराबर होगा दो गुणा A B plus B C और प्लस सी ए। दो से काट दो भाई, क्या हो जाएगा, छह दूना बारह और नौ दूना अट्ठारह, भाई सिक्सटी नाइन सवाल का उत्तर है। ठीक है, तो बहुत ईजी तरीके से आप कहेंगे सवाल का उत्तर सिक्सटी नाइन, यानी ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, सवाल है नंबर पंद्रह, क्या है, साइन 45 प्लस कॉस 45 की वैल्यू क्या होगी? साइन 45 प्लस कॉस 45 की वैल्यू क्या होगी? जी हाँ, साइन 45 प्लस कॉस 45 की वैल्यू क्या होगी? साइन 45 का मतलब एक बटा रूट टू, कॉस 45 का मतलब फिर से एक बटा रूट टू, और एक बटा रूट टू में अगर एक बटा रूट टू को जोड़ेंगे दिस विल बी द दो गुना एक बटा रूट टू, और दो गुना एक बटा रूट टू का मतलब होता है रूट टू। सवाल का उत्तर है ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, रूट टू सवाल का उत्तर है ऑप्शन नंबर कौन, ऑप्शन नंबर भाई सब कौन, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सवाल नंबर सोलह, एक वृत्त में एक चाप केंद्र पर चौरासी डिग्री का कोण आ, क्या लिखा है, अंतरित करता है। यदि चाप की लंबाई 22 सेंटीमीटर है तो भाई साहब वृत्त की त्रिज्या किसके बराबर है? चाप की लंबाई दे रखा है, वृत्त की त्रिज्या आपसे पूछा है। देखते हैं कौन कौन कर पाता है। क्विक, अगर चाप की लंबाई रख देखा है तो भाई साहब जल्दी करके दिखाओ, क्विक भाई, समय नहीं है आपके पास। इतने देर में तो दस बार, दस बीस बार होगा भाई सवाल को उत्तर। बक जल्दी करो, बुलबक कहीं का। भाई आज रामनवमी, बहुत बढ़िया दिन, जल्दी से सभी लोग आ जाओ भाई।
इसमें कोई बहुत बड़ा सीन नहीं है मेरे भाई। रूट टू वो तो सही था, ये वाला सवाल देखना। देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये होता है क्या, थीटा बटा 360 गुणा टू पाई आर. अगर आप बहुत ही प्रेम से देखेंगे तो क्या देखेंगे, आप ये समझ पाएंगे कि आपका जो भी आर्क लेंथ होता है, अब आप हमसे पूछेंगे आर्क लेंथ क्या होता है, तो जो आर्क लेंथ कहते हैं वो चाप की लंबाई कहते हैं। जो चाप की लंबाई होती है वो होती है थीटा बटा तीन सौ साठ गुणा टू पाई आर. आप कहोगे हाँ, तो भाई थीटा की जगह क्या रख रख सक, और ये आपकी लंबाई के कितना दे रखी है, चाप की लंबाई 22 दे रखी है। अब आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया त्रिज्या, रेडियस पूछा गया। देखिए जो जो हमें पता है ना उसको अपने आप रखेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ थीटा पता है, एंगल पता है, और जो एंगल हमारा चौरासी डिग्री का हम लिख देंगे 84 डिग्री। दूसरा हमें क्या पता है, दूसरा हमें पाई की वैल्यू पता है, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात है, तो we can say this will be the दो गुणा बाईस बटा सात और गुणा आर. आप कहोगे हाँ, आप और अच्छे से समझ सकते हो यार कि सात से काटेंगे चौरासी को बारह बार में, बारह से काटेंगे छत्तीस को एग्जैक्ट तीस बार में, अभी और, और भी कटेगा ना, ये बाईस से बाईस आपका चला जाएगा, दो से कटेगा तीस पंद्रह बार में, और we can easily say radius की वैल्यू हो जाएगी पंद्रह गुणा एक यानी कि पंद्रह, और we can say कि आपका जो रेडियस आने वाला है वो फिफ्टीन आने वाला है, ना तो फिफ्टीन से कम है ना ही फिफ्टीन से ज्यादा है। The answer of this question will be fifteen only. ठीक है, मेरी बात आप समझ पा रहे होंगे बहुत ही इजीली, बहुत ही आराम से। सवाल का उत्तर ना तो पंद्रह से कम है ना पंद्रह से ज्यादा। सवाल नंबर भाई साहब सत्रह है, टेन गुणा five Q minus ten degree बराबर है कॉट गुणा five J plus twenty degree. आपको क्यू प्लस जे का मान बताना है, आपको क्यू प्लस जे का मान बताना है, जल्दी करके बताइए क्यू प्लस जे का मान। भाई जितने लोग हैं जल्दी सवाल को उत्तर दो। मैं हिंट दे सकता हूं कि अगर आपसे कोई कहता है कि टेन एक्स डिग्री बराबर है कॉट वाई डिग्री के, टेन एक्स डिग्री बराबर है कॉट वाई डिग्री के, इसका मतलब एक्स प्लस वाई का वैल्यू नब्बे डिग्री है, यानी एक्स प्लस वाई का वैल्यू नब्बे डिग्री। अभी भी तो कर लो, अभी भी तो कर लो मेरे भाई। क्या यार इतना ले देर कोई नहीं करता।
और यार सेशन को तुम लोगों ने अभी तक लाइक ना किया यार, देख लो इधर। मैं सीधे सीधे कहूंगा अगर tan का कोई वैल्यू अगर कॉट के बराबर है, यानी कि फाइव क्यू माइनस दस बराबर है क्या, five J plus twenty degree के, ठीक है, मतलब नहीं नहीं मतलब डिग्री में, तो याद रख लेना इन दोनों एंगल का समेशन जो है वो नब्बे डिग्री के बराबर होगा। जी हाँ, अगर फाइव क्यू माइनस दस और भाई साहब आपका फाइव जे प्लस बीस, अगर ऑब्वियस ही बात है ये दोनों एंगल अलग अलग, एक बार टैन में और एक बार कॉट में, तो याद रखिएगा इन दोनों एंगल का जो समेशन है वो नब्बे डिग्री के बराबर है। अल्टीमेट एक चीज और भी याद रख लेना, फाइव क्यू और फाइव जे में अगर पांच को कॉमन लोगे तो ये क्यू प्लस जे आ जाएगा। आप कहेंगे हाँ। अच्छा एक चीज और भी है, ये बीस में से दस जाएगा तो क्या बच जाएगा भाई, प्लस बीस प्लस दस, और प्लस दस उधर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा मेरे भाई, सौ। तो पांच गुना क्यू प्लस जे का वैल्यू सौ है, तो क्यू प्लस जे की वैल्यू क्या आ जाएगी, बीस डिग्री। ऑप्शन नंबर कौन, option number D. Option number कौन, ऑप्शन नंबर डी। समझ आई मेरी बात, हाँ या ना? आप एग्जैक्ट कहेंगे जी सर समझ में आई। अगला सवाल, सवाल नंबर भाई साहब, ओहो यहाँ से हमारा जो है वो क्वेश्चन खत्म हुआ, लेकिन डोंट वरी, आप सभी से मेरा एक विनम्र निवेदन होगा कि प्लीज आप सभी लोग जो है वो सेशन पे लगातार बने रहें, क्योंकि मुझे कुछ और क्वेश्चन देना है। उदाहरण के तौर पे x plus one by x की वैल्यू अगर रूट थ्री है, आपको जल्दी से बता देना है x की पावर, मैं आपसे जो कह रहा हूं उसको समझिएगा थोड़ा सा, x की पावर इकतीस प्लस वन बाई एक्स की पावर इकतीस का मान क्या होगा? टन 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 टन, जल्दी। बहुत इजी क्वेश्चन है, बस आपको बस सोच पे आधारित है, आपके बस सोच पे आधारित है। मैं एक हिंट भी दे देता हूं, अगर x plus x plus one by x की वैल्यू रूट थ्री है तो इस केस में x की पावर छह बराबर माइनस वन होता है। x की पावर छह बराबर क्या होता है, x की पावर छह बराबर माइनस वन होता है। जल्दी करना, x की पावर छह बराबर क्या होता है, माइनस वन होता है। ये देख लेना, x की पावर छह की पावर पांच और गुणा मैं लिख देता हूं x की पावर वन, और प्लस यहां भी लिख देता हूं x की पावर छह की पावर पांच और गुणा में लिख देता हूं x की पावर वन। अब कितने लोग समझ पाए, एक बड़ी बात है। पहली बात तो ये निकल के आती है कि x की पावर इकतीस है तो x की पावर इकतीस को मैं क्या लिख सकता हूं, x की पावर तीस गुणे x की पावर एक, और x की पावर तीस को मैं क्या लिख सकता हूं, x की पावर तीस को मैं लिख सकता हूं x की पावर छह की पावर पांच। अब आप देख सकते हैं x की पावर छह माइनस वन है, माइनस वन की पावर पांच माइनस वन होगा और माइनस वन गुणा x यहाँ पे माइनस एक्स होगा और प्लस उसी प्रकार से ये भी माइनस एक्स होगा। अब यहां से अगर मैं माइनस को कॉमन ले लूं तो बचेगा x plus one by x minus of one x plus one by x.
अब minus of x plus one by x की वैल्यू क्या होगी, minus of x plus one by x की वैल्यू हो जाएगी माइनस रूट थ्री के बराबर। और यही सवाल का उत्तर है, ना इससे कम ना इससे ज्यादा, एग्जैक्ट तौर पे ये आपके प्रश्नों का उत्तर होने वाला है। ठीक है, बस एक पॉइंट ये याद रख लेना है कि x की पावर छह हमेशा माइनस वन के बराबर होता है। अगर आप थोड़ा और तेज दिमाग वाले हैं तो ये भी याद ही रख लीजिएगा ना कि x plus one by x का मान अगर एक है तो x cube की वैल्यू जो होगी वो हमेशा माइनस वन के बराबर होगी। X cube की वैल्यू जो होगी वो हमेशा किसके बराबर होगी, माइनस वन के बराबर होगी। इस पे एक लेटेस्ट क्वेश्चन आया था, लिखा हुआ था ए स्क्वायर प्लस वन। मेरी बातों को ध्यान से सुनना, ए स्क्वायर प्लस वन बराबर ए के है और आपको बताना है कि ए क्यूब की वैल्यू क्या होगी। आपको बताना है ए क्यूब की वैल्यू क्या होगी। बच्चे कंफ्यूज थे कि लिख क्या दिया है। देखिए सर, इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन था, एसएससी सीजीएल में आया था। व्हाटएवर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करें, हर परीक्षा आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि भाई साहब एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर ए के है। अगर मैं दोनों तरफ ए से डिवाइड करूं, यहाँ a plus one by a का मान क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इस स्थिति में अगर मुझे आपको आपको पता है अच्छे से कि a x plus one by x अगर ए है तो ए क्यूब का वैल्यू जो होगा वो माइनस वन होगा, ना इससे कम ना इससे ज्यादा। इसको बनाने के लिए बहुत सारे लोगों ने अजीबो गरीब तिगड़म लगा दिया, किसी ने एक ही गुणा कर दी, किसी ने एक का भाग कर दिया, किसी ने पता नहीं क्या कर दिया, फिर इसको जोड़ दिया। अब मुझे पता ही नहीं चला, मुझे तो लगा कि डायरेक्ट ये चीज दिया हुआ है। और वटेवर ऐसा नहीं है कि मतलब ये कि ये तरीका केवल मैंने अपनाया, बहुत सारे लोगों ने अपनाया, बहुत सारे लोग गल, मतलब ये मैं स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, मैं किसी अध्यापक की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर मेरी बातों को अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा नहीं है कि जो हम बोलेंगे वो सही होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो दिल में ये सब बात को मत रखिएगा, जो मैं कहूँ उस चीज को सुनिए। लिटरली सी सीन यही है कि ए प्लस वन बाई की वैल्यू क्या है भाई साहब, वन है। आज के लिए भाई साहब हम लोग इतना ही रखेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट डे तो और आगे चर्चा करेंगे। आप लोग स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, घर पे रहें, खूब पढ़ाई करते रहें। पढ़ाई तो इतनी जी लगा के करना है कि मतलब मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। ये एक बड़ी प्यारी बड़ी खूबसूरत सी लाइन है जो मुझे बहुत हमेशा अच्छी लगती है, मुझे हर हमेशा ये लाइन अच्छी लगती है, ठीक है, कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। हम लोगों ने आज ढेर सारे क्वेश्चन किए, ऑब्वियस सी बात है, और ये सारे क्वेश्चन पॉसिबल होया बस और बस किसके कारण, आपके कारण जी। हम्म आपको इसका देखिए जितने भी क्लासेस चल रही है ना, सबकी पीडीएफ भी तुरंत आपको मिल जा रही है। एक भी ऐसी क्लास नहीं है जिसकी पीडीएफ मैंने ना दी होगी। सारी क्लासेस की पीडीएफ, चाहे यूट्यूब हो, चाहे वाईटी हो, कोई भी सेशन वाईटी हो, चाहे आपका एप्लीकेशन हो, कोई भी सेशन हमारा हो, तुरंत हम लोग सबसे पहले मैं पीडीएफ ही दे रहा हूं, सबसे पहले मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा रहा हूं।
हाँ जी, चलो तो आज के लिए तय रखेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट डे तो और आगे चर्चा करेंगे। किसी को कुछ बोलना है तो बोल सकते हो, आप में से किसी को भी कुछ बोलना है, कुछ कहना चाहते हैं, आपके मन में कोई भाव है कि हाँ सर ये ऐसी बात है वैसी बात है, मुझे ये आपसे बात करनी है, मुझे वो आपसे बात करनी है, तो आपके भाव को हम पूरा सुनेंगे। आप में से कोई ऐसे बालक हैं जो अपने दिल के दर्द को जुबां पे लाना चाहते हैं तो अवश्य मुझे बताएं। आप में से कोई भी बालक जो अपने दिल के दर्द को जुबां पे लाना चाहता है वो जल्दी मुझे बताए, क्योंकि आज का सेशन समाप्त हो चुका है। ठीक है, बंद हो गया ना?